हेलो एवरिवन कैसे आप सभी अमीद है कि आप सभी खैरियत से होंगे यह जब भी मैं अभी अपने अगले टॉपिक के लिए जा मैं सर्च कह रहे थी तो एक बहुत ही अच्छी कुछ तो आपके सामने मैं लेकर आई हूं को teaching you laugh sorry you laugh you cry and you work harder than you ever thought you could some days you are trying to change the world and some days you are just trying to make it through the day your wallet is empty your heart is full and your mind is packed with the memories of the kids who have changed your life just another day in the classroom तो यह जो लाइन्स हैं इन लाइन्स ने teaching को बहुत अच्छे से define किया है कि कभी हम खुश होते हैं कभी हम रोते हैं कभी हम बहुत जादा महनत करते हैं कभी अतनी कि हमने कभी सोची न थी कभी हम दुनिया को चेंज करने की कोशिश करने लगते हैं और कभी जो है बड़ी मुश्किल से अपने ही काम पूरे कर पाते हैं हमारे वालेट हमारे पास खाली हैं हमारे बटवे खाली हैं लेकिन हमारे दिल भरेवे हैं हमारे दिमाग जो है एकदम पैक्ड है हमारे बच्चों की मेमोरी से इतने सारे बच्चे के हम कांटेक्ट में आते हैं उन सब की मेमोरी से हमारे जो दिमाग है उनस बच्चों के नाम उनस रेटेट चीज़ों से हम पैक्ड हैं उन्होंने हमने उनकी life कैसे change करी, उन्होंने हमारी life, हमारी अंदर क्या changes लेकिया है तो यही सारी चीजे हैं जिसको बहुत अच्छे से इन lines ने teaching को, teaching profession को define किया है और यही है कि यही हमारा teaching profession है that our wallet is empty but our heart is full and our mind is full of packed memories of kids ये जो line especially ये जो line है ये हमारे teaching profession को बहुत अच्छे से define करता है कि our wallet is empty लेकिन हमारे दिल, हमारे दिमाग सब भरे वे हैं अपने बच्चों से उनकी यादों से तो चलिए फिर आज का topic स्टार्ट करते है पेपर 3, Learning and Teaching, Unit 5, Teaching as a Profession topic है आज का, Characteristics of Teaching Profession and the same objective to make my students fall in love with the profession आज जो है मैं आपके लिए जो teacher लेकर आई हूँ वो है Multitasking Teacher Teacher क्यों नाम दिया है because Multitasking Ninja is not an actual job title you know ninjas, ninjas जानते हैं अब क्या होता है निंजा वो होता है जो बहुत कुछ कर सकता है उन्हों उसके पास बहुत सारे you know powers होते हैं उसके पास बहुत कुछ कर सकता है you know वो save life को वो save करता है वो बहुत सारे काम कर सकता है उसके पास बहुत सारे weapons होते हैं तो teacher बीने किसी ninja से कम नहीं है, उसको वो भी teaching भी जो है, एक multitasking job है, उसको भी बहुत सारे काम करने होते हैं, बहुत सारे responsibilities, बहुत सारे duties निभाने पड़ती हैं, बहुत लोगों की उमीदों पे खरा उतरना होता है, तो इसी लिए teacher जो है, वो भी किसी ninja से कम नहीं है, So this presentation is going to be present by Mrs. Subuhi Rehmar, let's start, teach characteristics of the teaching profession, teaching profession की क्या-क्या विशिष्टा हैं, वो आज हम जानेंगे, exam point of view से यह topic बहुत important है, इसको अच्छे से आप देखेगा, पहला है, it essentially involves an intellectual operation, इसमें, इसमें यानि की teaching profession में अनिवारे रूप से बौधिक क्रिया होती है, देखे, बहुत सारे activities हम करते हैं, बहुत सारे हम काम करते हैं, उसमें अलग-अलग activities का requirement होती है, physical activities भी हम करते हैं, लेकिन यह जो एक क्रिया है, जो पठन-पार्थन की जो यह क्रिया है, teaching process जो है, teaching profession जो है, यह basically जो है, एक intellectual, एक बौधिक क्रिया है, लो हम क्या करते हैं, जब हम कुछ चीजे हैं, हमारा जो objective है, हम teaching profession में main objective क्या है, अगर हम teacher बने हैं, तो हमारा basic objective क्या है, हमारा objective यह है, हमारा मकसद यह है, हमारा लक्षे यह है, कि हमारे जो students हों, हमारे जो चात्र हैं, जो भी हमारे पास आएं, उनका हम पूर विकास करें, संपूर विकास, overall development करें, उनके अंदर positive behavioral changes हम लेके आएं, तो इस लक्षे को हासल करने के लिए, हम को बहुत कुछ करना पड़ेगा, वो जितना भी हम कुछ करने की कोशिश करेंगे न, वो सब हमारे intellectual operation की वज़ा से ही हम कर सकते हैं, हम चीजों को प्लान करेंगे, तैयारी करेंगे, तैयारी करने के बाद हम खुद पढ़ेंगे, खुद समझेंगे, चीजे प्लान आउट करेंगे, और पर उस चीजों को हम अमली जामा पहनाएंगे, बच्चों को समझाने की अलग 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 तरीकें से बच्चों को समझाने की कोशिश करेंगे तो यह जो teaching profession है यह basically intellectual operation है एक बौधिक क्रिया है तो हम कहा सकते हैं कि इसमें इस profession में जो लोग आते हैं उनको अपनी बौधिक शमताओं को विकास यहां पर अपना करना होगा तभी इस profession में जो हैं वो अच्छे हो सकते हैं तो in other words we can say that a teacher is an intelligent person a teacher is an intellectual person who perform these intellectual activities in the class for the overall development of his or her students तो basically teacher जो है वो क्या करता है वो अपनी बौधिक शमताओं से बच्चों का संपूर विकास करता है ठीक है teaching profession एक ऐसा profession में जिसमें आपकी intelligence आपका intellectual बहुत ज्यादा माइने रखता है आप जितने ज्यादा intelligent होंगी जितना ज्यादा आपका वोधिक शमता होगी उतना ही ज्यादा आप एक अच्छे teacher बन सकते हैं और बच्चों का भला कर सकते हैं next one is it tends towards self organization ये स्वेम संगठन की और लेके जाता है teaching profession में teacher का क्या लक्ष है क्या उसका main motive है कि बच्चे का overall development करना उसके अंदर positive behavioral changes लेके आना तो इतना बड़ा जब आपका मकसद है इतना बड़ा जब आपका लक्ष है तो आपके अंदर भी तो नो वो qualities होनी चाहिए आप खुड एक organized personality हो आप बिखरी भी personality नहीं होनी चाहिए एक teacher अगर बिखरा पर पर personality होगा उसको खुदी नहीं मालुम है क्या करना है क्या वो है उसकी क्या अपनी शम्ताएं है क्या वो कर सकता है उसको खुदी नहीं पता है तो वो students का क्या भला करेगा इसी नहीं teacher को सबसे पहले ही अपने आप को self organized करना होगा अगर हम दूसरे की personality develop करना चाहते हैं दूसरे के अंदर behavioral changes करना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें अपने आप को swim संगठित करना होगा यह हम कैसे कर सकते हैं कि सबसे पहले हम अपने luxury बनाए हम अपने कुछ teaching हमारे अपने as a teacher कुछ objectives हों कि हमको यह करना है हम अपनी teaching में अपने profession में यह मेरे objectives हैं यह achieve करना चाहता हूं ठीक है यह मेरे अपने नहीं कुछ goals मनाई हैं फिर उन goals के उपर अपना वर्क करिए फिर उसके बाद अपनी परफॉर्मेंस को अपने अपजिक्टिवली रिव्यू करिए किस हद तक मैं अपने इन गोल्स को जो है माचीव कर पाया कितना मुझे और बहनत करने की जरूरत है तो आपको क्या आपको अपने आप से चाहिए क्या आपके आप अपने आपको किस तरह से आखते हैं as a teacher आप अपने आपको कितना rate करते हैं as a teacher आप अपने आपको कितने अंक देंगे आप अपनी teaching को अपने पढ़ाने को आप कितने अंक देंगे कितने grade देंगे आपके अंदर क्या आपकी teachings related क्या और ज्यादा improvement के scope है आप किस तरह से अपने teaching को और ज्यादा बहतर बना सकते इस चीज़ के उपर सबसे पहले हमको work करना पड़ेगा काम करना पड़ेगा तभी अपने आपको self organized करना पड़ेगा अपने आपको संगठित करना पड़ेगा तभी हम अपना जो responsibility है हमारे उपर जो responsibility है बच्चे का overall development की उनके अंदर behavioral changes लाने की nation builder बनने की तभी हम इतनी बड़ी responsibility को उठा सकते हैं otherwise we cannot do this next one is it basically performs a social service ये मूल रूप से एक समाज सेवा है अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएं अपने ancient times पर teaching इतना जो हम teaching का हमारे पूरी इतिहास रहा है teaching is something which is not new for our society for our culture teaching का तो बहुत बड़ा एक culture हमारे culture हमारे देश में रहा है गुरू कुल्स में गुरू का गुरू कुल्स का और किस तरह से तो वो सब उस वक्त जो है क्या कहा जाता था क्या समझाता था ancient times में जब गुरू और गुरू कुल्स हुआ करते थे कि ये जो है एक social service है जो बहुत ग्यानी लोग हुआ करते थे वो as a social service जो है समाच की सेवा के तौर पर वो अपना teaching का काम किया करते थे वो लोगों को पढ़ाने का ज्यान देने का ignorance से दूर करने का काम किया करते थे तो यहाँ पर यही बात की जा रहे कि टीचंग जो एक profession बन चुका है यह एक paid occupation बन चुका है जहां पर आपको कुछ requirements है जहां पर आपको payment किया जा रहा है एक profession teaching के साथ एक profession का word add हो चुका है लेकिन इसकी जो आत्मा है उके इसने उपरी तोर पर हम कहें कि उपरी तोर पर इसने एक जामा पहन लिया है प्रफेशन का लेकिन जो इसकी आतमा है जो इसकी रो है वो अभी भी social है यह अभी भी हम कह सकते हैं कि जो teaching है जो यह teaching जो हम कर रहें यह basically हम social service कर रहें अपने interest को अपने self interest को हम दूर करके हम दूसरे को बहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं आप देखेंगे teacher के teacher वही का वही रह जाता है school में और बच्चे जो हैं बड़े बड़े बन जाते हैं दूर दूर जगह जले जाते हैं अच्छे अच्छे काम करने लगते हैं खुब पैसे कामाने लगते हैं खुब अच्छी चिलावि स्टाइल वह लोग जीने लगते हैं और teacher वैसा ही रहता है तो अपने self interest को teacher जो को पीछे रखके लोगों की भलाई का काम करता है, उनको ज्ञान देता है और उनकी जिन्दगियों को बहतर से बहतर बनाने की कोशिश करता है फोर्थ पन इस इस इसमें उच्छ इस्तर की स्वेटिता होती है ठीक है, आटोनोमी का जैसा भी मैंने मतलाया कि यह इसमें की किसी भी तरहां का इंटर्वेंशन नहीं होता है कोई इसमें दखल अंदाजी नहीं होता है आप जो है अपनी क्लास के आप जो भी आप पढ़ा रहे हैं जो भी आप क्लास ले रहे हैं आप उसके जो है किंग है कुईन है आप जो चाहें कर सकते हैं आप जिस तरह से पढ़ाना चाहें आप पढ़ा सकते हैं आप देखें, King जो होता है, King Self Rule, Autonomy, free from any dimension, King का जब मैंने आपको word दे दिया, एक title दे दिया, King का title दे दिया, Queen का title दे दिया, अब एक अच्छा राजा दो तरहा के लोग, एक दो तरहा के राजा होते हैं, अच्छा होता है, बुरा राजा वो होता है, जो अपने प्रजा का खयाल नहीं करता है, और अपने इंट्रिस्ट को ज़्यादा प्रमोट करता है, और एक अच्छा राजा वो होता है, जो अपने प्रजा का खयाल रखता है, और अपने इंट्रिस्ट को पीछे रखके, आपके पास self-rule है जो आपके पास एक तयार है ये जो है आपका एक जो right है इसको आपके हाथ में आपके डिपेंड करता है कि कि आपको कि आप इसको किस तरह से लेते हैं आप गलत तरीके से लेक Cup get बुरा राजए व्रा बनेंगे या आप इसको सही तरीके से लेके अच्छा राजा एक अच्छा टीचर बनेंगे और अपने students का भला करेंगे आप चाहें जो चाहें आप जैसे चाहें आप कर सकतें नेकिन ये ज़रूरी है कि आप जो भी करें whatever you do in the class it should be for the benefit of your students जैसे कि मैंने आप लोगों को पढ़ाया था classroom discourse में कि lecture जो होता है it is the least preferable लेकिन सबसे अच्छा क्या होता है discussion जहां पर बच्छों का और teacher का दोनों का involvement होता है सिर्फ आप ही आप बोले चले जाएंगे तो बच्चे का कोई intervention नहीं होगा बच्चे का कुछ भी नहीं उसका participation होगा तो इस तरह के teaching को हम अच्छा नहीं मानते हैं अच्छी teaching कौन से होती जहां पर students का भी participation होता है तो आपके पास autonomy है आपके पास स्वत्तता है आप जो चाहें कर सकते हैं लेकिन आप वो करें हमेशा जो आपके बच्चों के लिए आपके छातरों के लिए आपके students के लिए बहतर है next is it is based upon a systematic body of knowledge you know teaching profession जो है वो ग्यान की वैवस्थित निकाय पर आधारित है you know teacher जब हम बन जाते हैं तो हमारा काम है कि हम बच्चों को ग्यान दे systematic ग्यान दे अप ग्यान जो होता है नो knowledge जो होता है उसकी कई सारी layers है social है political है historical है psychological है economic है cultural है and religious है तो कहीं और कोई भी आप discipline पढ़ाएं वो अकेला अपने आप में आप उसी पर बेज नहीं पढ़ा सकते नो जितने भी subjects हैं जितने भी चीजें हैं वो आपस में सब correlated हैं इसी नहीं अभी जब आप अपने methods की बारे में पढ़ेंगे तो उन methods का अपने उसारी उन subject का relation आप दूसरे subject से भी पढ़ेंगे like the relation of economics with mathematics के mathematics से economics का क्या relation है economics का English के साथ क्या relation है economics का history के साथ क्या relation है economics का psychology के साथ क्या relation है economics का civics के साथ क्या relation है तो हर वोई subject जो हो न वो अकेला नहीं है वो सबसे मिला जला है वो सबसे correlated है तो जब आप कोई भी subject पढ़ाएंगे, कोई भी चीज आप जब पढ़ाएंगे, तो वो आप एक अकेले में आप नहीं पढ़ा सकते हैं, आपको कहीं न कहीं है, आपको overall आपके पास knowledge होनी चाहिए, तभी आप अपने subject को बहतर से बहतर अपने बच्चों तर पहुचा सकते ह the profession is based upon the systematic body of knowledge enamated from different spheres of human life and activities, हम जो भी काम करते हैं, जिस भी चीजों में हम involved हैं, उन सभी चीजों के basis पर अपने knowledge, अपने experiences के basis पर हम बच्चों को ग्यान देते हैं, तो हमारे लिए जरूरी है कि हमारे आख, नाख, कान, हमेशा हमारे जो इस five senses हैं, वो हमेशा खुले रहें, ताकि हमारे पास जो knowledge है, वो complete knowledge आए, जो भी हम अपने बच्चों को knowledge दें, वो एक objective knowledge हूँ, हमारी अपनी biasness, हमारी अपनी personal tendency जो है, उसमें शामिल नहीं होनी चाहिए, अगर हम किसी चीज़ को, किसी भी religious group को follow के मानने वाले हैं, किसी भी एक ideology के मानने वाले हैं, वो चीज हमारे पढ़ाने में नजर नहीं आनी चाहिए, ठीक है, we should be neutral, we should be objective while teaching, तो आज हम इतना ही रखते हैं, 5 characteristics of the teaching profession, in the next class, we'll take on the other 5, thank you so much.